वहीं लंदन में rahulgandhi के दिए गए बयान के बाद संसद में जिस तरह से हंगामा हो रहा है, उसे लेकर सीएम भूपेश बघेल ने जहाँ सत्ता पक्ष यानी बीजेपी को जिम्मेदार ठहराया है, वहीं बीजेपी इसके लिए विपक्ष यानी congress पर निशाना साध रही है। इन तमाम मुद्दों को लेकर स्वराज एक्सप्रेस संवाददाता दिलीप साहू ने बीजेपी सांसद सुनील सोनी से खास बातचीत की।
एक तरफ जहाँ छत्तीसगढ़ में विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ लोकसभा का भी सत्र चल रहा है और अभी जिस तरह से हालात बने हुए हैं और लोकसभा में जिस तरह से हंगामा हो रहा है और बजट जो सत्र है वो नहीं चल रहा है लगातार, इसको लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सीधे तौर पे विपक्षी भाजपा के नेताओं पर आरोप लगाया है कि वो जानबूझकर सदन नहीं चलने दे रहे हैं। हमारे साथ लोकसभा के रायपुर से सांसद सुनील सोनी जी हैं, इनसे बात करेंगे। जिस तरह से मुख्यमंत्री ने आरोप लगाए हैं कि जानबूझ पर एक तरफ आमतौर पर हंगामा विपक्ष वाले करते हैं, इस बार पक्ष वाले कर रहे हैं और जानबूझकर कर रहे हैं, इस तरह के आरोप लगाए हैं।
देखिए, जानबूझकर नहीं कर रहे हैं, देश के मान स्वाभिमान और देश के हित की बात की बात है सामने में कि आप लंदन में जाकर, विदेश में जाकर अगर भारत की जो है आप के संदर्भ में गलत बयानबाजी करेंगे, भारत विरोधी अपना बयान देंगे, तो इसको देश कभी स्वीकार नहीं कर सकता और न माफ करेगा आपको। अब इसका एक ही रास्ता है राहुल जी के पास में कि देश से माफी मांग ले कि उनसे गलती हुई है करके, और इसकी पुनरावृत्ति जीवन में नहीं करेंगे। यही एक रास्ता है, क्योंकि आप जाए और जब भी अटल जी गए थे, अनन्य विपक्ष के नेता जब विदेशों में जाते हैं तो अपने देश की तारीफ करते हैं, अपने देश के बारे में अच्छा बोल, बोलते हैं ताकि देश की साख और मजबूत हो। लेकिन आप वहां पे जाके जो है लोकतंत्र के ऊपर में, वहां भारत के लोकतंत्र के ऊपर में प्रहार करेंगे तो कौन सहेगा इसको?
congress कह रही है इस तरह की बातें modi जी भी पहले करते थे बाहर विदेशों में जाकर कि मैं दुर्भाग्यजनक ढंग से भारत में पैदा हो गया, इस तरह की बातें modi जी की तरफ से भी आता था, तब इस तरह का हंगामा नहीं हुआ।
एक आध उदाहरण प्रस्तुत करें ना, केवल भ्रम फैलाने से सत्य नहीं माना जा सकता। उदाहरण प्रस्तुत करें कि प्रधानमंत्री modi जी ने किसी कालखंड के अंदर में ऐसा कहा होगा तो। अटल जी का उदाहरण दीजिए कि जब अटल जी को विदेश के अंदर में भेजा गया था तो उन्होंने देश की तारीफ की थी, विपरीत परिस्थितियों में उन्होंने देश की तारीफ की थी। तो जब हम विदेश में जाते हैं तो देश हमारे लिए प्रथम होता है, हमारे लिए राजनीति प्रथम नहीं होती है, देश हमारे लिए प्रथम है।
तो ये थे सांसद सुनील सोनी जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह का जो माहौल बना है उसके लिए जिम्मेदार congress है और उनके लिए, हमारे लिए देश प्रथम है और उनके लिए अडानी प्रथम है, इस तरह की बातें वे कह रहे हैं। कैमरा पर्सन संतोष के साथ स्वराज एक्सप्रेस के लिए रायपुर से दिलीप साहू।